हे गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना इलेक्ट्रिसिटी का बिल phonepe के थ्रू कैसे पे करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। गाइस, सबसे पहले आप phonepe एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। गाइस, अगर आपके मोबाइल के अंदर phonepe एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं है तो उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां से phonepe एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही गाइस आप phonepe एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ओपन करोगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर गाइज आपको इलेक्ट्रिसिटी करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप उस पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो गाइज यहाँ पर आपको बहुत सारी कंपनी देखने को मिल जाएगी। आपका बिल जिस भी कंपनी का है उस कंपनी को आप सिलेक्ट कर देंगे। जैसा कि गाइज मेरा electricity bill उत्तर गुजरात वीज कंपनी का है तो मैं यहाँ पर यूजीवीसीएल उत्तर गुजरात वीज कंपनी को सिलेक्ट कर देता हूँ। गाइज अगर आपके electricity bill की कंपनी यहाँ पर शो नहीं करती है तो यहाँ पर ऊपर सर्च बाय बिलर करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक कर देंगे और आपका electricity bill जिस भी कंपनी का है उस कंपनी का नाम आप यहाँ पर टाइप कर देंगे। जैसे ही आप नाम टाइप कर देंगे तो कंपनी नीचे शो करने लगेगी, आप उस पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो गाइज यहाँ पर आपको कंज्यूमर नंबर करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक कर देंगे। गाइज कंज्यूमर नंबर आपके बिल के अंदर लिखा हुआ रहता है, लेकिन गाइज बिल के अंदर जो कंज्यूमर नंबर लिखा हुआ रहता है उसके अंदर पांच नंबर के बाद ऑब्लिक लिखा हुआ रहता है। वो ऑब्लिक को आपको यहाँ पर टाइप नहीं करना है, सीधा आप कंज्यूमर नंबर टाइप करेंगे। उसके बाद सिंपल सा गाइस कंफर्म पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही गाइस आप कंफर्म पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सारी डिटेल शो करने लग जाएगी कि ये बिल किसके नाम पे है और कितने का बिल है। तो गाइज यहाँ पर आपको एक बार सारी डिटेल को वेरीफाई कर देना है और उसके बाद सिंपल सा प्रोसीड टू पे पर क्लिक कर देंगे। गाइज जैसे ही आप प्रोसीड टू पे पर क्लिक करेंगे तो आपके phonepe से जितने भी बैंक अकाउंट लिंक होंगे वो सारे यहाँ पर शो करने लगेंगे। तो गाइज आप जिस भी बैंक अकाउंट से पेमेंट करना चाहते हैं आप उस पर क्लिक कर देंगे। जैसे कि गाइज मैं बैंक ऑफ इंडिया से पेमेंट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर बैंक ऑफ इंडिया पर क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद पे पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही गाइज आप पे पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर गाइज आपको अपना यूपीआई पिन टाइप कर देना है। यूपीआई पिन टाइप करने के बाद सीधा आप राइट पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप राइट पर क्लिक करेंगे तो गाइज यहाँ पर आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा। गाइज आप देख सकते हैं कि हमारा पेमेंट सक्सेसफुली हो चुका है। गाइज यहाँ पर पेमेंट तो हो चुका है, लेकिन इस पेमेंट को अपडेट होने में मिनिमम चार दिन का टाइम लग सकता है। तो गाइज यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा व्यू डिटेल्स करके, आप उस पर क्लिक कर देंगे। जैसे कि आप उस पर क्लिक करेंगे तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके बिल की सारी डिटेल यहाँ पर शो करने लगेगी। आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख देंगे। तो गाइज आज के इस वीडियो में आपने सीखा कि phonepe के थ्रू अपना electricity bill कैसे पे कर सकते हैं। I hope कि आपको ये वीडियो काफी पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।